और क्या हाली मेरी दोस्तों मैं आप सभी दोस्तों का श्वेता पाकला में स्वागत की साथ साथ अभी नदन करती हूँ आप लो कैसे हो आज श्वेता पाकला हम बना है भिंडी की द्वारा त्यार सब्ची जो जटपट बन के त्यार हो जाएगी कम सामागरी कम तेलो कम मसालो के दुआरा इस सब्ची को आमने बना के तयार किया विल्कुल नए अंदाज में एक बार आप इस रिश्पी को ज़रू ट्राइए करेगा अगर आपके पास समय कम हो और पूरी पराठाक लिए कोई भी आ बना के त्यार करना और गर्मी की सीजन में तो इस रेस्पी को आप जरूर ट्राइ करेगा चलो दोस्तों हम आप इसको मिल्क बनाना शुरू करते हैं आज की सबची जटपट भी बन के त्यार हो जाएगे वो बिल्कुल नए अंदाज में बना के त्यार करेंगे इसके लिए आधा केजी हमने भिंडी लिया था भिंडी को पानी से अच्छी तरह से दो से तीन बार रगड़ते हुए धुल के साफ करके उसके बाद इसको हमने पोच के त्यार करना है या फिक गर्मी का सीजन है आप इस तरह से धुल के थोड़ी देर के लिए भिंडी को रग देंगे तो इसका पानी अपने आप भी सू अब इसी बिंडी के तोरह हमने समची को बना के त्यार करना है गैस पर पहले हमने पैन रग दिया पैन गरम हो गया तो इसके अंदर दो से तीन टेबे स्पून सरसो का तेल डाल देते आप जो भी तेल खाते है अपने टेस्ट के साब से तेल पैन के अंदर डाल लीजे जब अच्छी तरीके से तड़के से साथ मिला लेते हैं तड़के को हमने जलाना बिल्कुर नहीं इस तरह देखे हरी मिर्च भुन के तयार होगे अब इसके अंदर आधी भिंडी को डाल देते हैं और तड़के साथ अच्छी तरह से मिला लेते हैं बच्चों को भिट्टी भिंडि को पहले तरकीक साथ अच्छी तरीके से हमने मिला Proto दिना मिला पर रिंदि में परीप लुवच्छ की फ्लेम को लियुक्तव्र मांटिन थे ही कार्था कर लियुक्त निल या grant लोठ करना है और को घंaning केस्ध की फ्लेम को अ कश्टक अप्छी फ्लेम को मीडियम करते थे इसको कवर करके दो मिनट तक हमने और पका के त्यार कर लेना पर बीच में आप इसको एक से दो बार जरू चला लीजेगा कि सबची नीचे से जले नहीं और इस तरह देखे इसको पकते वे दो मिनट हो गया है दुबारा से भी इसको अच सब्ची मसाला है एक पर आप इस तरीके से मसाली को बना के त्यार कर लेंगे किसी भी सब्ची में डालेंगे थोड़े से मसाली के त्वारे ही सब्ची बहुत ही जादा टेस्टी बन के त्यार होती है मसाले और नमक को भिंडी साथ अच्छी तरीके से अपने मिला के त्यार कर जाए और मसाले और नमक कस्वाद भिंडी में अच्छी तरह से घुल मिल जाए और इस तरह देखे भिंडी को पकते वे लगबग 4 मिनट हो गया है आधा पीस हमने नीबू लिया था उसके बीच को निकाल देते हैं और नीबू के पूरे रस को इसके अंदर डाल देना है डाल के खाने के लिए बना के तैयार कर सकते हैं एक पर आप इस रेश्पी को जरूर ट्राइक करेगा अगर रेश्पी अच्छी लगी वीडियो पसंद आए तो लाइक सेयर सब्सक्काइब करना बिलकुद नहीं बूले स्वात की साथ साथ सेहत का पूरा ध्यान रखिए हिल्द इसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्वाद बहुत बहुत शुक्रिया